जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका NIGHTOWL CLASSES में। आज हम कवर करने वाले हैं UPSC CDS English session, ठीक है। UPSC CDS के लिए हमने BIOLOGY, HISTORY, POLITY, साथ ही साथ हमने बहुत सारी चीज़ें कवर कर ली, ठीक है। और इसी के साथ साथ हमने लास्ट टाइम में कवर किया था previous year question paper year 21 से लेके हमने 23 तक के, अ, पेपर सेकंड सारे के सारे सॉल्व कर लिए, ठीक है। और इस सेशन में हम करने वाले हैं इंग्लिश, अ, मतलब इंग्लिश का, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर तो नहीं, बट मैं आपको इंग्लिश के बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल्स बताने वाली हूँ, ठीक है। अगर आप वो जान लोगे तो नेक्स्ट क्लास में जब हम इंग्लिश के previous year question paper solve करेंगे बहुत ही आसानी से आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। अ, लगभग, अ, 70 से ज़्यादा ही मार्क्स ले पाओगे, मतलब 80 से भी ज़्यादा, ठीक है, इतना मेरा मानना है। और, अ, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं ये जो UPSC CDS का इंग्लिश सेशन है क्या ये SSC में भी काम आएगा? तो बात तो ऐसी है कि इंग्लिश तो एक ही इंग्लिश होती है ना, ये हर जगह आपको काम आएगी, ठीक है, चाहे आप कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बताने वाली हूँ, सबसे पहला रूल नंबर 1, यहाँ पे अपनी कॉपी में आप बनाते हुए चलना मेरे साथ, और यहाँ लिखना है आपको रूल 1, ठीक है। पहला रूल 1 क्या कह रही हूँ मैं, इफ वर्सेस वेदर, ठीक है। हम बात करने वाले हैं कि इफ कब लगाएँगे और वेदर कब लगाएँगे, इन दोनों में बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होती है, है ना। तो एक चीज याद रखना, इफ या वेदर हम, अ, कब लगाते हैं, ये दोनों चीज होती है हमारी। पहली चीज तो ये डाउट पे होती है, है ना, कि कोई चीज डाउट पे है तो इफ भी बोलते हैं हम, वेदर भी बोलते हैं, ठीक है। या फिर हम कोई चीज इमेज क-, अ, इमेजिन कर रहे हो, साथ ही साथ कोई कंडीशन हो, तब हम, अ, ये इफ या फिर वेदर लगाते हैं, ठीक है। ए, और अगर मैं बोलूँ वेदर, तो वेदर के लिए एक टर्म, अ, याद रखना कि जब भी वेदर यूज करती हूँ मैं तो इसके साथ और लग जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के साथ याद कर लेते हैं। मैंने बोला I don't know dash she loves me और नॉट, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ कि इसमें आपको इफ वर्सेस वेदर में से कोई एक चीज़, अ, सम, अ, मतलब इसमें डालनी है, तो क्या करेंगे? अगर मैं पढ़ के देखूँ I don't know if she loves me और नॉट, तो ये चीज़ हमारी गलत हो जाती है, ठीक है। लेकिन अगर यहीं पे मैं बोलूँ I don't know whether, whether she loves me और नॉट, ठीक है। तो याद रखना जब भी हम वेदर का यूज करते हैं तो साथ में और नॉट वाली संभावना भी हो जाती है। तो यहीं से मेरा एक पॉइंट बन जाता है कि वेदर के साथ मैं यूज करूँगी और नॉट, ठीक है। और यही अगर इफ है तो इफ के साथ हमेशा याद रखना विल नहीं आता, ठीक है। जैसे कि मैं बोल रही हूँ यहाँ लिख लेते हैं। मैंने बोला एग्जाम्पल if Rakesh कम, आ, नहीं, if Rakesh will come then I will go, ठीक है। तो ये सेंटेंस मेरा गलत हो जाता है because यहाँ पे मैं बोल रही हूँ if Rakesh will come then मैं बोल रही हूँ I will go, तो ये स्टेटमेंट मेरी गलत हो जाती है और यहाँ पे मेरा करेक्ट स्टेटमेंट बनेगा if Rakesh come I will go, ठीक है। कहने का क्या मतलब है, कहने का मतलब है मेरा इफ के साथ डायरेक्ट यहाँ पे विल नहीं आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे इफ है तो इसके कॉमा के बाद वाली नेक्स्ट सेंटेंस में मुझे विल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सेंटेंस मेरा गलत हो जाता है और ये सेंटेंस मेरा रॉन्ग है। याद रखना इफ जो होता है, अगर मैं नेक्स्ट लाइन में बोल रही हूँ if Rakesh come I will go, तो ये मेरा सेंटेंस एकदम सही है, ठीक है। तो if and weather में कभी कंफ्यूज मत होना, वेदर के साथ हमेशा याद रखना और, और, अ, और नॉट का, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं rule number second. Rule second, rule number second क्या कहता है, आ, यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ, आप कॉपी में लिख लेना। हेड के साथ मेरा आता है वुड, ये बात अच्छे से पता है। कम के साथ आता है मेरा will, and next केम के साथ आता है मेरा वुड, ठीक है। तो ये जो तीन चीज मैंने लिखाई है इसे तो अच्छे से रट लेना। रूल नंबर सेकंड इसी बेस पे है। जैसे कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, मैंने कहा if Rakesh dash कम, चलो डैश छोड़ते हैं, यहाँ लिख लेते हैं had come, had come, then उसके बाद क्या आएगा, I dash have gone, ठीक है। ये मैंने सेंटेंस लिखा और मुझे यहाँ पे बताना है कि, अ, अगर यहाँ पे कम आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे अगर मैंने देखा यहाँ पे कम आ रहा है तो यहाँ पे डायरेक्ट क्या हो जाएगा, अ, एग्जाम्पल फिर से पढ़ लेते हैं। If Rakesh had come I dash have go, ठीक है। और मैंने यहाँ पे बताया है कि हैड के साथ क्या आता है, वुड आता है, ठीक है। तो और यहाँ पे अगर हैड है तो यहाँ पे डायरेक्ट क्या आ जाएगा, वुड आ जाएगा। तो ये चीज याद रखना, यहाँ पे आ गया वुड, ठीक है। तो इस चीज में कभी कंफ्यूज मत होना। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि मैंने दूसरा एग्जाम्पल लिया, If Rakesh came I dash go. अब अगर मैं बोलूँ आई के बाद क्या आएगा, तो याद रखना यहाँ पे क्या है, केम, और केम के बाद मैंने सिखाया कि केम के साथ आता है वुड, तो यहाँ पे क्या आएगा, वुड, ठीक है। तो ये चीज याद रखना, हेड के साथ वुड हो जाता है, कम के साथ विल हो जाता है, केम के साथ वुड हो जाता है, ठीक है। यहीं पे अगर रूल नंबर थ्री देखें तो, अ, नेक्स्ट स्लाइड ले लेते हैं। अब आता है रूल नंबर थ्री, ठीक है। रूल नंबर थ्री में जो मैं लिख रही हूँ कि आप मेरे साथ साथ लिखते रहना, हैड हैड सही है, हैज हैज कभी नहीं होता याद रखना, ना ही हमारा हैव हैव होता है, ठीक है। साथ ही साथ अगर मैं बोलूँ हैज हैड तो ये हमारा होता है सही, और इसी के साथ हैव हैड होता है, ठीक है। तो याद रखना हैज, अ, मतलब हैड हैड होता है, हैज हैज कभी नहीं होता, हैव हैव कभी नहीं होता, ठीक है। लेकिन अगर हैज हैड है तो ये भी हो सकता है और हैव हैड में भी चांसेस है। अब ये हम अप्लाई कैसे करेंगे, जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पे लिखा है if if I dash money I would have help helped the needy, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा सेंटेंस क्या आएगा, इफ आई डैश मनी, तो मुझे पता है कि हैज हैज नहीं हो सकता, हैव हैव नहीं हो सकता। अब मेरे पास ये तीन ऑप्शन है, ठीक है। और अगर मुझे पता है यहाँ पे वुड आ रहा है तो मेरे पास यहाँ पे आंसर में आएगा हैड हैड, ठीक है, had had. If I had had money I would have help the needy. Okay, this sentence is correct. Next एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अगर मैं बोलूं इफ वी हैड सूर्या, यहाँ पे है हैड, ठीक है, Surya in our team we would have won the match. Okay, ये हमें स्टेटमेंट गिवन है। अब याद रखना ये स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग है, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे हैड आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पे मुझे वुड हैव दिख रहा है। इस स्टेटमेंट में मेरा सही आंसर क्या होगा, ये काट के मेरा इसके जगह सही आंसर होगा हैड हैड, हैड हैड, ठीक है।
तो यहाँ पे हमारा रूल थर्ड भी खत्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर फोर। यहाँ लिखते हैं रूल फोर, और रूल फोर क्या कहता है, वर एंड वुड पे, ठीक है। जैसे कि एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिला था, if I dash you I would tell him the truth, या फिर इफ आई डैश करके सेंटेंस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहीं पे अगर मैं एग्जांपल लूँ, if, if I dash you I would tell him the truth, ठीक है। अगर ये, अ, सेंटेंस देखने को मिले, अ, तो यहाँ पे कभी कंफ्यूज मत होना वर एंड वुड में। बहुत लोगों को लगता है कि सेंटेंस में क्या होगा, वुड होगा, ठीक है। अगर वुड देख लें तो सेंटेंस क्या बन रहा है, if I would you I would tell him the truth, तो ये तो कोई लाइन ही नहीं बन रहा, ठीक है। तो इसको इरेज करो और यहाँ पे मेरा आ जाएगा if I were you I tell, uh, I would tell him the truth, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट मेरा करेक्ट है, ठीक है। यहीं पे अगर एक और स्टेटमेंट दूँ एग्जाम्पल में, if I dash Rick, Rick बोलो या निक बोलो, निक लिख लेते हैं, ठीक है। If I, uh, if I dash Nick I would travel, I would travel a lots, okay. तो यहाँ पे क्या आएगा, और यहाँ पे भी हमारा आएगा इफ आई वर निक, ठीक है। तो हमेशा याद रखना, अ, इफ आई के बाद क्या आएगा हमारा, वर आएगा, ठीक है। कभी भी वुड मत करना, मार्क्स गवा दोगे वरना। यहीं पे रूल नंबर नेक्स्ट बढ़ते हैं फिफ्थ की तरफ। ये बात तो अच्छे से पता है, यहाँ पे लिख लेती हूँ कि, आ, अच्छा, आ, एक मिनट, ये है हमारा रूल फाइव, रूल फाइव, ठीक है। नॉट ओनली के साथ क्या आता है, बट ऑल्सो। एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि लिखा है Ayush opened not only a hospital और यहाँ पे लिखा हुआ बट ऑल्सो अ स्कूल, ठीक है। तो ऐसे सेंटेंस अगर देखने को मिल जाए तो याद रखना यहाँ पे मेरा आ जाएगा नॉट ओनली, ठीक है। यहीं पे एक और एग्जांपल ले लेते हैं। Shruti open not only a school but also a cafe लिख लो, कैफे, ठीक है। तो याद रखना मैंने यहाँ पे आंसर वैसे लिख दिया बट ऑल्सो, ठीक है। तो नॉट ओनली के साथ क्या आता है, बट ऑल्सो। ये होता है हमारा रूल फाइव। इसी तरीके से नेक्स्ट बढ़ते हैं रूल सिक्स की तरफ। रूल सिक्स, यहाँ पे एक वर्ड लिख रही हूँ सेल्डम, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कभी कभी, कभी कभी, ठीक है। सेल्डम के साथ हमेशा याद रखना, कभी भी ये वर्ड देखने को मिले तो इसके साथ हमेशा क्या होता है, हेड आई होता है, ठीक है। हेड आई, न कि हेड आई होता है, न कि आई हेड होता है, ठीक है। तो याद रखना हेड आई कभी मत लिखना, हमारा होता है, सॉरी आई हेड कभी मत लिखना, सेल्डम के साथ हमेशा हेड आई आएगा, ठीक है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि seldom dash seen such a beautiful sight, okay. तो यहाँ पे मेरा क्या आएगा, यहाँ पे आंसर में आएगा seldom had I seen, had I seen such a beautiful sight. तो ये स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो जाती है, ठीक है। लेकिन अगर यहीं पे अगर किसी ने लिख दिया होता seldom I had seen such a beautiful sight, तो ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती। हमेशा याद रखना सेल्डम के साथ क्या आता है, सेल्डम के साथ हेड आई का यूज करेंगे, ओके। ये था मेरा रूल नंबर सिक्स। नेक्स्ट बढ़ते हैं, हार्डली, कभी कभी क्वेश्चन में देखने को मिलता है। अब है रूल सेवन, और रूल सेवन क्या कहता है, जैसे कि यहाँ पे स्टेटमेंट लिखा है it is a hardly job, और दूसरा स्टेटमेंट लिखा है it is a hard job. अगर मैं पूछूँ इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा रॉन्ग है, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि it is a hard job is wrong and hardly job is correct. तो याद रखना ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो जाता है, because it is a hardly job, ये तो कोई सेंटेंस ही नहीं बन रहा है ना, तो ये हमारा गलत होता है। कभी भी हम हार्डली यूज नहीं करते, ठीक है, लेकिन it is a hard job ये स्टेटमेंट हमारा सही है, ठीक है, हार्ड जॉब।
ये कहना चाह रही थी। जैसे कि एग्जाम्पल एक और ले लेते हैं, मीना वाज सो टायर्ड, यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। अगर ये स्टेटमेंट लिखा है Meena was so tired that she could not dash talk to guest, तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे हार्डली आएगा या फिर हार्ड आएगा। और मैंने बताया हार्डली कोई सेंटेंस नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, सिंपली हार्ड आएगा। तो यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे आएगा hard. Meena was so tired that she could not hard talk to guest, okay. ये स्टेटमेंट हमारा सही है। नेक्स्ट रूल पढ़ लेते हैं। अब आता है हमारा रूल एट, ठीक है। हमने सिक्स पढ़ लिया, सेवन पढ़ लिया, रूल एट। रूल एट यही लिख देती हूँ, छोटा सा रूल है वो। रूल एट, रूल एट कहता है कि हार्डली अगर हम कहीं पे यूज कर रहे हैं तो हार्डली के साथ मेरा आ जाता है व्हेन का यूज, ठीक है। हार्डली के साथ मैं हमेशा व्हेन का यूज करूँगी। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, hardly had I fallen asleep dash the bell rang। और यहाँ पे मैंने पढ़ा है हार्डली के साथ क्या आता है, व्हेन आता है, तो यहाँ पे आ जाएगा मेरा डायरेक्ट when, ठीक है। और एक और चीज़ याद रखना, हार्डली के साथ I had भी नहीं है, हैड I is correct, ठीक है। तो यहीं पे मुझे दो चीज़ पता चल गया, एक तो मुझे व्हेन का पता चल गया और दूसरा मुझे हैड आई का पता चल गया, ठीक है। Hardly had I fallen asleep when the bell rang, ठीक है। यहाँ पे अगर किसी ने लिखा होता hardly I had fallen asleep, तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता। यहीं पे रूल नाइन की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट स्लाइड ले लेते हैं। रूल नाइन, एंड रूल नाइन क्या कहता है, हमारा रूल नाइन कहता है कि scarcely स्कार्सली के साथ हमेशा हेड का यूज होता है, ये बात अच्छे से पता है, ठीक है। यहीं पे रूल टेन लिख लेते हैं, रूल टेन लिखते हैं और रूल टेन कहता है कि नो सूनर के साथ, नो सूनर के साथ मैं किस चीज़ का यूज़ करूँ, तो नो सूनर के साथ हमेशा याद रखना देन का यूज़ होता है, ठीक है, देन का यूज़ होता है, ना कि देन का। तो इन दोनों में हमेशा कंफ्यूजन होता है, हमेशा याद रखना देन का यूज़ होता है ना कि देन का, ठीक है। ई वाले का यूज़ नहीं होता, ए वाले का यूज़ होता है। यहीं पे रूल इलेवन देख लेते हैं, रूल इलेवन, और रूल इलेवन कहता है कि लिस्ट के साथ मैं यूज़ करती हूँ हमेशा शुड को, ठीक है, शुड। जैसे कि एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पे। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँ इस सेंटेंस में या आप शुड डाल सकते हो या आप कुड डाल सकते हो, तो याद रखना लिस्ट के साथ अगर मैंने पढ़ रखा है हमेशा शुड आता है, तो यहाँ पे क्या आएगा, should is the correct answer, ठीक है। कुड या फिर वुड नहीं आएगा, यहाँ पे सिर्फ शुड आएगा। यहीं पे रूल पढ़ लेते हैं, नेक्स्ट रूल आ गया हमारा ट्वेल्व, और रूल ट्वेल्व हमारा कहता है कि अगर टू है तो इसके साथ हमेशा मैं येट का यूज करूँगी, ठीक है। अगर सेंटेंस में आप, आपको लगे कि बट यूज हो सकता है तो याद रखना बट का यूज नहीं होता, हमेशा येट का यूज होता है, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट बढ़ते हैं हम रूल नंबर थर्टीन, रूल थर्टीन, और रूल थर्टीन में मैं यहाँ पे कुछ सेंटेंस लिख रही हूँ, वो ध्यान में रखना है। यहाँ पे सेंटेंस नहीं, चलो वर्ड लिख लेते हैं। लिटिल या फिर फ्यू देखने को मिलता है, पहले लिटिल लिख लेते हैं या फिर अ लिटिल लिख लेते हैं और द लिटिल, ठीक है। यहीं पे दूसरी साइड लिखना few, a few, the few, ठीक है। तो इन सब में कभी कंफ्यूज मत होना, हम द का यूज करते हैं कब। द हमेशा याद रखना, द लिटिल है या फिर द फ्यू है, यानी इसका मतलब है टोटल चीज, ठीक है, टोटल। लेकिन यहीं पे अगर मैं अ लिटिल या अ फ्यू की बात करूँ तो ये हमारा हो जाता है कोई चीज जो कि अनकाउंटेबल है, ठीक है। अगर सेंटेंस में मुझे पता चल रहा है कि वो अनकाउंटेबल चीज है तो वहां पे मैं अ लिटिल का यूज करूँगी या फिर फ्यू, अ फ्यू का यूज करूँगी। यहीं पे अगर द, सॉरी, यहीं पे अगर लिटिल या फिर फ्यू की बात हो गई, यानी वो चीज मेरी काउंटेबल हो गई।
तो इन चीज़ों में ध्यान रखना, अ, थोड़ी कंफ्यूजिंग चीज़ है। द तो मुझे याद ही रहेगा कि ये मेरा टोटल में यूज़ होगा, ठीक है। और अ मेरा होता है अनकाउंटेबल में, और अगर खाली कोई चीज़ है जैसे कि लिटिल हो गया या फ्यू हो गया, ये हमारा काउंटेबल है, ठीक है। तो अगर इस फॉर्म में याद रखोगे तो आसानी से लॉन्ग टाइम तक याद रहेगा। यहीं पे नेक्स्ट रूल पढ़ लेते हैं, रूल 14। और रूल 14 कहता है बिटवीन के साथ मैं लगाती हूँ एंड, ठीक है, एंड। एंड नेक्स्ट पढ़ते हैं हम रूल 15। रूल 15 आपको लग रहा होगा कि ये, अ, कैसे कैसे हैं कि बिटवीन के साथ एंड लग रहा है, लिटिल है और लिटिल है, अभी समझ नहीं आएगा, हो सकता है समझ आ जाए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब हम इसके previous year question paper solve करेंगे बहुत ही आसानी से सारे क्वेश्चन पेपर सॉल्व होने वाले हैं, ठीक है। अभी क्या जितने मैं रूल्स दिखा रही हूँ आप उसको लिख लो कॉपी में, रिवाइज करो मल्टीपल्स टाइम। नेक्स्ट वीडियो में इंग्लिश के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे ही लाऊँगी और उसमें देखना आपको बहुत सारे क्वेश्चंस खुद से ही हो जाएँगे, ठीक है। रूल 15 की बात कर लेते हैं तो कभी भी ऑफ वर्सेस फ्रॉम, ठीक है, तो of versus from, of and from में कंफ्यूज मत होना। ऑफ क्या होता है एंड फ्रॉम क्या होता है मैं बता देती हूँ अभी। एग्जाम्पल से ले लेते हैं, जैसे कि ऑफ के लिए एग्जाम्पल है मेरा a thief jumped off tree, तो यहाँ पे ऑफ होना सही था, ठीक है। यहीं पे अगर फ्रॉम का एग्जाम्पल ले लें, जैसे हम बोलते हैं ना ओरिजिन से अलग हो रहे हो, जैसे कि अगर मैं बोलूँ, मैं बोल रही हूँ I am from, uh, this, जैसे कि I am from Delhi, UP, West Bengal etcetera, तो ये हमारी क्या हो जाती है, हम यहाँ पे फ्रॉम का यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल में मैं ले रही हूँ I am from India, ठीक है, तो यहाँ पे हम फ्रॉम का यूज़ करते हैं। यहीं पे नेक्स्ट स्टेटमेंट पे, अ, नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ लेते हैं रूल 16, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे बहुत क्वेश्चंस देखने को भी मिले हैं। बाय वर्सेस इन, और इन दोनों में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। बाय एंड इन में कभी कंफ्यूज मत होना। जैसे कि अगर किसी ने स्टेटमेंट दे रखा है कि I come to school dash my car, तो इसमें इन आएगा, आ, जैसे कि यहाँ पे सेंटेंस ही लिख लेती हूँ direct, I come to school in, अच्छा नहीं, डैश my car, ठीक है। और यहीं पे दूसरा स्टेटमेंट है my BF come to school dash a train, ठीक है। अब मुझे बताओ, पहला स्टेटमेंट कह रहा है I come to school by my car होगा या इन my car होगा? तो इन चीज में कभी कंफ्यूज मत होना, बाय में और इन में। इजीली चीज बताऊँ तो बाय हमारा लगता है कोई भी अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट हम यूज करते हैं तो हम यहाँ पे यूज करेंगे बाय, ठीक है, ट्रांसपोर्ट। लेकिन अगर मैं कोई अपनी चीज़ यूज़ कर रही हूँ, यानी कोई प्राइवेट चीज़ यूज़ कर रही हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पे इन लगाऊँगी। जैसे कि पहला स्टेटमेंट है मेरा I come to school dash my car. Car किसकी है? मेरी अपनी है, मेरी प्राइवेट है, है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा इन, ठीक है। लेकिन यही नेक्स्ट स्टेटमेंट कह रहा है my boyfriend come to school dash a train, और ट्रेन क्या है? एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, तो यहाँ पे आ जाएगा बाय, ठीक है। तो इन चीज में कंफ्यूज मत होना। रूल नंबर 16 था हमारा बाय वर्सेस इन का, ठीक है। यहीं पे रूल 17 देखते हैं। रूल 17 जो कहता है बिसाइड्स वर्सेस बिसाइड। अब बिसाइड्स एंड बिसाइड में तो कोई कंफ्यूजन दिख ही नहीं रहा है, बस यहाँ पे एस लग गया, यहाँ पे एस है ही नहीं, कोई बात नहीं, अभी बताते हैं इसमें डिफरेंस क्या है। बिसाइड्स का मतलब हो गया कि अलावा, ठीक है, के अलावा, और बिसाइड का मतलब हो जाएगा बगल में, तो यहाँ पे लिख लेते हैं बगल में, ठीक है। तो ये दो चीज है, बिसाइड्स का मतलब होगा के अलावा और बिसाइड का मतलब हो गया बगल में, तो ये भी हमारा हो गया रूल नंबर 17। यही नेक्स्ट बढ़ते हैं रूल नंबर 18, और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं मैनी अ, और मैनी अ में एक चीज याद रखना, ये मेरा सिंगुलर फॉर्म में होगा, सिंगुलर फॉर्म में होगा इन द सेंस। एग्जाम्पल देख लेते हैं, many a student dash drawn, ठीक है। अब अगर मैं पूछूँ कि यहाँ पे वर का यूज करूँ या फिर, चलो यहाँ पे दे देते हैं वर का यूज करूँ या फिर दूसरा है वॉज का यूज करूँ, ठीक है। यहीं पे एक और एग्जांपल ले लेते हैं, अ, full many a flower dash bird to blush unseen, ठीक है। और यहाँ पे मैं बोलूँ, यहाँ पे इज होगा या फिर आर होगा, ठीक है। तो इसमें कैसे होगा, पहला क्या स्टेटमेंट कह रहा है, पहला कह रहा है Many a student dash drawn. बहुतों को लग रहा होगा कि मैनी अ स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट की बात हो रही है तो यहाँ पे वर आएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। मैंने बताया मैनी ए के साथ मुझे सिंगुलर ढूंढना है, यानी मैनी ए के साथ क्या होगा, यहाँ पे ए कैपिटल लिख दिया, स्मॉल लिख लेना आप। मैनी ए के साथ होगा वॉज, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा मेरा was, many a student was drawn. यहीं पे नेक्स्ट देखें, full many a flower dash born to blush unseen. तो यहाँ पे याद रखना कि मैनी अ है, लेकिन मैनी अ के साथ जब मैंने बता दिया सिंगुलर होगा तो इन दोनों में से मेरी चीज हो जाएगी इज, और यहाँ पे आंसर में आ जाएगा इज। तो बहुत ही सिंपल सी चीज है, मैनी अ के साथ मैं सिंगुलर फॉर्म देखूँगी, ठीक है, चाहे वो वॉज हो, इज हो, ऐसी चीजें। ये भी हो गया हमारा रूल नंबर 18। नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर 19 के बारे में। अब रूल नंबर 19 क्या कहता है? रूल नंबर 19 कहता है बोथ के साथ मेरा क्या लगता है, एंड, ठीक है, ना कि एज वेल एज। तो ये याद रखना। और यहीं पे रूल नंबर 20 देख लेते हैं। जैसे कि क्वेश्चन में गिवन है 50 माइल्स, ठीक है, 50 माइल्स है, या फिर मान लो 10 इयर्स है, 10 इयर्स, ठीक है, तो इन चीज़ों के साथ मैं हमेशा सिंगुलर चीज़ ढूंढूँगी। जैसे कि इनके साथ मैं लगाऊँगी इज, 50 माइल्स is करके सेंटेंस है, 10 इयर्स is के साथ सेंटेंस है, ठीक है। तो इसमें आर, इसमें हमेशा याद रखना इज लगेगा, आर हो गया या फिर हैज हो गया, ये सारी चीज़ें नहीं लगेंगी, ठीक है। यहाँ पे क्या लगेगा, इज लगेगा। 50 माइल्स की बात हो गई, 10 इयर्स की बात हो गई, तो यहाँ पे मैं इज लगाऊँगी, ठीक है। यहीं पे रूल नंबर 21 देख लेते हैं। नथिंग के साथ बट लगेगा, ये बात सबको पता होती है। नथिंग के साथ क्या लगता है, बट, ठीक है। अगर यहीं पे मैं बोलूँ, अ, रूल 22 रेदर हो गया या फिर नो अदर हो गया, ठीक है, या फिर साथ ही में अदर लिखा है और अदर औरों के साथ लगता है अदर देन, यहाँ पे then. Next बढ़ते हैं रूल नंबर 23, 23, ठीक है। यहाँ पे मैं एग्जाम्पल लिख लेती हूँ, उसके बाद समझाती हूँ। एग्जाम्पल पे लिखा है बैट्स आर एक्टिव डैश नाइट, ठीक है, और दूसरा लिखा है एग्जाम्पल I was active dash night, ठीक है। अब अगर मैं क्वेश्चन में बोलूँ यहाँ पे एट आएगा या फिर इन आएगा, ठीक है, तो इन चीज पे पढ़ लेते हैं। हमेशा याद रखना अगर क्वेश्चन में लिखा है bats are active at night होगा या इन नाइट होगा, बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है इन और एट में, कोई बात नहीं, अभी इसको खत्म करते हैं। यहाँ पे एक चीज याद रखना, अगर एट है, ठीक है, अगर उसका काम ही है, मतलब उसका काम है वो चीज करना, तो वहां पे याद रखना एट आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एट। क्यों? क्योंकि बैट का तो काम ही है रात में एक्टिव होना, ठीक है, तो यहाँ पे एट आ गया। लेकिन मेरा काम रात में क्या है, सोना, लेकिन अगर मैं फिर भी जगी हुई हूँ, I was active, तो ये मेरा हो जाएगा इन, ठीक है। यानी अगर मैं यहाँ पे सिंपल लिख लूँ, इन होगा, काम नहीं है फिर भी कर रही हूँ, फिर भी कर रही हूँ, ठीक है। और यहीं पे अगर मैं एट की बात करूँ, यानी यहाँ पे है कि इसका तो काम ही है, ठीक है, इस फॉर्म में याद रख सकते हो। तो हमेशा याद रखना अगर लिखा है क्वेश्चन में bats are active dash night, तो बैट्स का तो काम ही है और जिसका काम होता है उसमें क्या आएगा, एट आएगा, ठीक है। अ, अगर इजीली बताऊं तो ये भी याद कर सकते हो, जिसका काम है वो हमेशा, अ, पहले आएगा, है ना, यानी ए से होगा तो एट हो गया, ठीक है। काम नहीं है फिर भी वो चीज़ हो रही है, यानी इन होगा, ठीक है। I was active dash night यानी इन नाइट, ठीक है। यहीं पे रूल नंबर 24 पढ़ते हैं। रूल नंबर 24 क्या कहता है ये, अ, चलो, अ, बता देती हूँ। Each, either, neither, nothing, somebody, anybody, यहाँ पे लिख लेते हैं, कोई बात नहीं। ईच हो गया, ईदर, नाइदर, नथिंग, समबडी, साथ ही साथ एनीबडी, एवरीवन या फिर एक्सेट्रा वाली चीजें हैं, तो इनके साथ मैं क्या चीज यूज करूंगी, सिंगुलर वर्ब, ठीक है। नेक्स्ट पेज में एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे कि एग्जांपल में मैंने लिखा each one of these chairs dash broken, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, इज आएगा या आर होगा, आप बताओ। तब तक नेक्स्ट स्टेटमेंट लिख लेती हूँ। यहाँ पे है every one of the boys love to ride. चलो यहाँ पे आपको बताना है, यहाँ पे इज होगा या फिर आर होगा, और यहाँ पे बताना है यहाँ पे लव्स होगा या फिर लव होगा। तो जैसे कि सबसे पहला स्टेटमेंट है, मैंने ऊपर में बताया रूल नंबर 24 में हमने क्या पढ़ा, ईच हो, ईदर हो, नीदर हो, नथिंग हो, समबडी हो, एनीबडी हो, इसके साथ मेरा सिंगुलर वर्ब आएगा। यानी अगर मेरे से क्वेश्चन पूछ लिया जाए each one of these chairs dash broken, तो यहाँ पे इजीली आएगा इज, ठीक है। यहीं पर अगर एवरी आ गया और मुझे पता है एवरी के साथ सिंगुलर आता है, तो लव्स का तो चांसेस ही नहीं है, यहाँ पे आएगा लव, ठीक है। यहीं पे रूल नंबर 25 पढ़ते हैं। रूल नंबर 25 क्या आता है, अनलेस वर्सेस अनटिल, ठीक है। अनटिल और अनलेस में कभी कंफ्यूज मत होना। अनटिल हुआ, अनटिल क्या हुआ, तब तक, तब तक, तब तक, जब तक, ठीक है। और अनलेस हुआ जब तक, ठीक है। ऐसे शॉर्ट में लिख लिया करो हिंदी में, अगर याद नहीं होता तो लिख लिख के याद कर लो, कोई बात नहीं। अनलेस एंड अनटिल, ठीक है। अनटिल हो गया टाइम बेस और अनलेस हो गया मेरा कंडीशन, ठीक है। Condition in the sense example में हो गया जैसे कि जब तक नहीं आओगे छोड़ के नहीं जाएँगे, ठीक है। तब तक ये जब, अ, जब तक वाली बात होगी, जब तक ये आएगा नहीं तब तक मैं जाऊँगी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अनलेस चीज यूज करेंगे हम। यहीं पे नेक्स्ट पढ़ लेते हैं रूल नंबर 26। रूल नंबर 26 यहीं लिख देती हूँ। रूल 26, रूल 26 क्या कहते हैं, जैसे कि कंपैरिजन में जब हम यूज करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मान लो, अ, क्वेश्चन में लिखा है सुपीरियर या फिर इंफीरियर या फिर सीनियर, जूनियर या फिर प्रिफर, ठीक है। तो इन सब के चा-, अ, इन सब के साथ हम क्या यूज करेंगे, तो इनके साथ हम यूज करते हैं टू को, ठीक है। याद रखना, इन सब के साथ हम यूज करेंगे टू को। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल लिखा है Sara is junior dash Neeta. तो यहाँ पे क्या आएगा, आ, सारा इज, अगर कभी कंफ्यूजन हो कि यहाँ पे टू आएगा या फिर देन आएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे देन टिक करके आ जाते हैं, फिर कहते हैं मार्क्स नहीं मिला। मार्क्स कैसे मिलेगा जबकि ये होगा ही नहीं। यहाँ पे क्या होगा, Sara is junior then Neeta तो बिल्कुल नहीं होगा, तो देन का तो चांस ही नहीं है, यहाँ पे कंफ्यूज मत होना। अगर मैंने बताया जूनियर वाला सेंस आ गया, यहाँ पे रूल नंबर 26 यही बात कह रहा है, सुपीरियर हो, इंफीरियर हो, सीनियर, जूनियर या फिर प्रेफर हो, ठीक है। तो इन सब के साथ मैं टू का यूज करती हूँ, यानी सीधे यहाँ पे आंसर आ गया टू, ठीक है। Sara is junior to Neeta, ठीक है। यहीं पे दूसरा ले लेते हैं, जैसे कि, आ, ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। I prefer coffee dash tea. तो अब बताओ अगर यहाँ पे प्रेफर है तो क्या होगा, और अगर यहाँ पे ऊपर देखो तो यहाँ पे भी प्रेफर आ रहा है और प्रेफर के साथ भी मुझे पता है टू ही होगा, तो यहाँ पे मेरा सीधी सी बात है क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, नहीं आया समझ तो। जैसे कि मैंने लिखा I prefer reading dash walking, ठीक है। अगर मैं बोलूँ इसमें क्या आएगा तो यहाँ पे मुझे पता है प्रीफर दिख गया और प्रीफर के साथ मेरा आ जाता है डायरेक्ट टू, तो ये हमारा एकदम सही हो जाता है, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट रूल पढ़ लेते हैं, रूल नंबर, अब है रूल नंबर 27, 27, ओके। जैसे कि सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ आई, यू एंड ही, ठीक है। वन हुआ आई, दूसरा हुआ यू और तीसरा हुआ ही, ठीक है। अगर कभी भी पॉजिटिव सेंटेंस है, चलो नेगेटिव सेंटेंस है, तो क्या होगा, पहले मैं होंगी, अ, पहले क्या होगा, अगर नेगेटिव सेंटेंस है तो यहाँ पे होगा 1 2 3, ठीक है। अगर पॉजिटिव सेंटेंस है तो क्या होगा, तब होगा 2 3 1। अब मैं ये कह क्या रही हूँ, समझ तो आया नहीं होगा, चलो सिखाते हैं फिर। मैं क्या कह रही हूँ, याद स-, अ, ध्यान से सुनना। जैसे कि कभी भी कोई पॉजिटिव सेंटेंस है, ठीक है, अ, जैसे कि कोई अच्छी चीज़ की बात हो रही है, तो हमेशा याद रखना मैं बाद में आऊंगी, लोग पहले आएंगे। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं, dash will get a award, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो रही है डैश विल गेट अवार्ड, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो रही है अवार्ड मिलेगा, अवार्ड इन द सेंस, ये तो मेरा पॉजिटिव सेंटेंस बन रहा है और पॉजिटिव सेंटेंस में मुझे पढ़ा रखा है कि पहले 2 होगा, 3 होगा, देन 1 होगा। और 2 3 1 का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे देखेंगे हम ऊपर, तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है 2 में क्या होगा, यू Then three he and I, ठीक है। तो हम सेंटेंस कैसे बनाएँगे, अगर पॉजिटिव है तो यहाँ पे आ जाएगा you, he and I will get award, ठीक है। लेकिन अगर यहीं कोई पनिशमेंट की बात हो रही होती तो सबसे पहले मेरा नाम आता है, यानी हो जाता I, you and he will get a punishment, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना पॉजिटिव एंड नेगेटिव सेंटेंस में। ये हो जाता है हमारा रूल नंबर 27। नेक्स्ट बढ़ते हैं रूल नंबर 28 के बारे में। और यहाँ पे मैं लिखने वाली हूँ लाए, लाए, ले, ठीक है। और यही अगर we to है, वी थ्री है, तो यहाँ पे ये हो जाता है लेट, लाइट, ले, लेन, और ले का हो जाता है लेड, लेड, ठीक है। अब ये तीन चीज देखने में लग रहा होगा ये तो सेम ही है, लाई, लाई, ले, ये क्या मतलब हो रहा है, यानी ये एक लाई का मतलब होता है झूठा, ठीक है, झूठी, यहाँ पे लिख लेते हैं झूठी, ठीक है, झूठा, झूठी। दूसरा लाई मैंने लिखा है लेटना, ठीक है, लेटना, ठीक है। और ले लिखा है मैंने अंडे देना, अंडे देना, तो ये हो जाता है मेरा ले, ठीक है। अगर लाई का we to form बोलो तो वो हो जाता है लाइट, और ये भी लाइट। अगर लाई है और उसका, अ, we to देखूँ, यानी लाई मतलब लेटने का, तो वो हो जाता है ले एंड then ले, और यही अंडे देने का मतलब हो जाता है लेड एंड लेड, ठीक है। मतलब इसका फॉर्म अगर देखा जाए V two and V three past and perfect दोनों में देख लिया, ठीक है। अब एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। एग्जाम्पल में लिखा है लेट मी डैश here. दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, यहाँ लिखा ही डैश अंडर that tree, ठीक है। और एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, poor Tom dash in the shade of a tree, ठीक है। अब बताओ इन तीनों में से किसमें क्या-क्या होगा। तो पहला है लेट मी डैश हेयर, यानी उसे क्या है, लेटना है, मुझे यहाँ पे लेटने दो, अंडे देने तो नहीं बोलेगा, झूठा बोलना तो नहीं बोलेगा, तो यहाँ पे क्या होगा, सिंपल में बोलो तो यहाँ पे होगा लाई, ठीक है, let me lie here. Next statement क्या कह रहा है, ही डैश अंडर that tree, वो उस, अ, ट्री के, अ, अंडर यानी वी टू फॉर्म में, अ, वी टू फॉर्म में क्या हुआ, लेट रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा ले। यहीं पे अगर poor Tom dash in the shade of a tree, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, लेड।
तो इन चीज में कंफ्यूज मत होना, ये तीन चीज आ गए हमें। नेक्स्ट चलते हैं, not only के साथ बट ऑल्सो तो पढ़ा था। चलो not only हमने कहाँ पढ़ा था, ऊपर पढ़ा था। चलो यहीं पे नेक्स्ट ले लेते हैं rule number 29, not only का ही है। रूल नंबर 29 जहाँ पे मैंने पढ़ा रखा है not only के साथ आता है बट ऑल्सो, ठीक है। और इसके साथ एक और चीज़ याद रखना, इसके साथ आएगा मेरा सिंगुलर वर्ब यानी इज, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, लिखा है not only student but also the teachers dash playing, ठीक है। अब अगर मैं क्वेश्चन में बोलूं, ए कह रहा है हमारा is and B कह रहा है हमारा आर। क्वेश्चन में सबको लगेगा not only students but also the teachers are playing होगा, बट यहाँ पे याद रखना आर नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पे मेरा होगा is playing, ठीक है। तो ये था मेरा एक और रूल नंबर 29। नेक्स्ट बढ़े रूल नंबर 30। रूल नंबर 30 में सिंस वर्सेस फॉर की बात कर लेते हैं। कभी भी सेंटेंस में सिंस एंड फॉर दिखे तो याद रखना फॉर हम कब लगाते हैं, जब हम लेंथ की बात कर रहे हो, यानी यहाँ पे लिख लेते हैं लेंथ ऑफ टाइम, ठीक है। यहीं पे अगर सिंस की बात करूँ तो सिंस के बारे में याद रखना ये मेरा पॉइंट ऑफ टाइम है, यानी सिंस this करके लाइन लिखा रहता है, यानी यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम, यानी टाइम का हमें पता होता है उस टाइम से, ठीक है। लेकिन अगर लंबा लेंथ ऑफ टाइम की बात हो रही है तो वहाँ पे याद रखना फॉर ही लगेगा। जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो ये सारे रूल्स याद होने चाहिए और आसानी से समझ आएगा। Rule number 31, rule number 31 क्या कहता है, अ नंबर ऑफ के साथ क्या होगा एंड the number of के साथ क्या होगा, ठीक है। तो याद रखना अ नंबर दिखे यानी कभी इसको सिंगल मत समझना, इसके साथ मैं हमेशा प्लूरल वर्ब लगाऊँगी एंड the number के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब लगेगा, ठीक है। ये रूल नंबर 31 था, याद रखना। नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर 32 पे, ओके। और यहाँ पे हम करने वाले हैं लाइबल फॉर लाइबल टू। इन सब चीज़ों में भी कंफ्यूजिंग होती है, इसको भी देख लेते हैं। जैसे अगर क्वेश्चन में दिया है लाइबल फॉर एंड अगर यही बोलूँ लाइबल टू, ठीक है, तो इन दोनों में क्या दिक्कत है। जैसे कि एग्जाम्पल मैं ले लेती हूँ, उससे इजी होगा समझने में। He is liable dash his wife डेप्ट, ठीक है। क्वेश्चन में लिखा है he is liable dash his wife डेप्ट, तो यहाँ पे मुझे बताओ लाइबल के साथ टू होगा या ऑफ फॉर होगा। तो अगर ये नहीं पता है तो इसके बारे में मुझे टू और फॉर के बारे में भी पता होना चाहिए ना। तो लाइबल फॉर का मतलब हुआ जैसे कि मेरे पास कोई इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल हो उस चीज़ के लिए हो, ठीक है। और लाइबल टू होता है कि ये चीज़ होने वाला है, यानी लाइकली टू हैपन, ठीक है, अभी हुआ नहीं है लेकिन होने वाला है, लगता है ना कभी-कभी अच्छा ये चीज़ होने वाला है, तो लाइबल टू यानी होने वाला है। लाइबल फॉर वो रिस्पॉन्सिबल हो, ठीक है, यानी यहाँ पे मेरा सेंटेंस में क्या होगा, liable, uh, sorry he is liable for his wife debt, यानी वो तो रिस्पॉन्सिबल है ना उसके वाइफ के डेप्ट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, फॉर आएगा। अगर यहाँ पे कोई चीज़ दिया होता है ऐसा सेंटेंस में जिससे मुझे लग रहा होता है कि हाँ ये चीज़ होने वाला है, तो वो होगा मेरा लाइबल टू, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं रूल नंबर 33। रूल 33, ओके 33 आ गए। अ, चलो यहाँ पे लिख लेते हैं। वैसे ये बात सबको पता होता है कि एंटर्ड के साथ क्या होता है, वो होता है हमारा इन टू, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं रूल नंबर 34। अब हम पढ़ लेते हैं कुछ नाउन प्रोनाउन के बारे में, ठीक है, जो कि हमसे पूछा जाता है क्योंकि हमें प्रीपोजिशन वाले क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। याद रखना कभी क्वेश्चन में दिख जाए ब्रेकफास्ट हो गया, ब्रेक तो, तो ज़्यादा ही शॉर्ट लिख दिया, चलो ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, ठीक है, ये सारी चीज़ पूछ ले क्या है, तो याद रखना ये सारी चीज़ हो गई मेरी नाउन, ठीक है। यहीं पे प्रोनाउन की बात करूँ तो प्रोनाउन तो मुझे अच्छे से पता है ना, प्रोनाउन किसे कहेंगे, प्रोनाउन हो जाता है मेरा ही हो गया, शी हो गया, इट हो गया, साथ ही साथ क्या होगा माई, ठीक है। और यहीं पे अगर मैं बात करूँ रिलेटिव प्रोनाउन, तो रिलेटिव प्रोनाउन में याद रखना रिलेटिव प्रोनाउन में हो जाता है वो, वेयर, साथ ही साथ दैट, ठीक है। एंड इम्पर्सनल प्रोनाउन हो जाता है, ये दोनों जो प्रोनाउन है इनको हम कहते हैं इम्पर्सनल प्रोनाउन, ठीक है। तो ये चीज मत भूलना, रूल नंबर 34। यहीं पे नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर 35। तो रूल नंबर 35 हमसे कहता है कि एडवर्ब जो होता है, एडवर्ब का मतलब, चलो एडवर्ब से पहले हम एडजेक्टिव के बारे में पढ़ लेते हैं। तो एडजेक्टिव क्या होता है ये बात सबको पता है। एडजेक्टिव होता है कि जो नाउन के बारे में बताए, ठीक है, जैसे उसकी साइज, उसकी साइज क्या है, शेप क्या है, एसेट्रा, ठीक है। तो ये क्या हो रही है, ये जो होता है ये नाउन के बारे में बताता है, उसकी शेप क्या है, साइज क्या है, ब्यूटीफुल है, डार्क है, क्या है, अच्छी खूबियाँ या फिर बुरी खूबियाँ, तो ये सारी मेरी हो जाती है एडजेक्टिव। यहीं पे अगर एडवर्ब की बात करूँ, एडवर्ब का मतलब होता है कोई चीज़ जो बढ़ा चढ़ा के बोल दिया जाए, ठीक है। बढ़ा चढ़ा के इन द सेंस जहाँ पे मुझे वेरी, देख लो वेरी ब्यूटीफुल, हार्डली, ये सारे वर्ड जो हो गए, ये सारी चीजें क्या हो गई मेरी एडवर्ब कहेंगे, ठीक है। एडवर्ब का एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि लिखा है Pinky is very beautiful. Question में दिया है पिंकी इज वेरी ब्यूटीफुल। तो यहाँ पे अगर मैं पूछूँ एडवर्ब क्या है, एडजेक्टिव क्या है, तो याद रखना पिंकी मुझे पता चल रहा है पिंकी नाउन है, ठीक है। यहीं पे वेरी मैंने अभी बताया ये मेरा एडवर्ब हो जाएगा, ठीक है। और ब्यूटीफुल तो मुझे पता है कि मैंने बताया था नाउन का शेप, साइज, मेरिट, डीमेरिट, तो ये सारी चीज़ क्या होगी, एडजेक्टिव हो गई, ठीक है। एक ही सेंटेंस में मुझे तीन चीज़ पता चल गए। तो वेरी क्या हो गया, वेरी मेरा एडवर्ब हो गया और ब्यूटीफुल मेरा एडजेक्टिव हो गया। यहीं पे नेक्स्ट रूल पढ़ लेते हैं, rule number 36। Rule number 36, अगर नाउन लिखा है, ठीक है, और नाउन के साथ मुझे ली देखने को मिले तो वो मेरा एडजेक्टिव होगा, ठीक है। यही अगर मैं बात करूँ एडजेक्टिव के साथ ली देखने को मिले तो वो मेरा एडवर्ब होगा। समझ नहीं आएगा लेकिन याद रखना जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो अच्छे से आ जाएगा समझ में, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, हम्म, हम्म, अब बात क्या करेंगे, चलो हेड तो पता ही है पास्ट परफेक्ट वर्ब होता है और हैज मेरा परफेक्ट टेंस का होता है। नेक्स्ट रूल देख लेते हैं, रूल नंबर 37।
कभी-कभी क्वेश्चन में बोला जाता है कि ये वाले वर्ब, अ, पूछ ले जाते हैं, तो याद रखना ये वर्ब हम कहते हैं इज हो गया, एम हो गया, आर हो गया, वॉज हो गया, बी, वर, बीइंग या फिर बीन, ठीक है। तो ये सारी मेरी एक्सिलरी वर्ब है, ठीक है। यहीं पे इंटरजेक्शन तो पता ही है, इंटरजेक्शन क्या होता है, रूल 38 इंटरजेक्शन। तो इंटरजेक्शन वाले जो वर्ड होते हैं वो कैसे होते हैं, हुर्रे, उप्स, ओ, वाओ, ये सारे जो हमारे, अ, फेशियल होते हैं ये हमारे क्या होते हैं, इंटरजेक्शन। तो हुर्रे हो गया, वाओ ये बोलते हैं ना, या फिर उप्स ये बोलते हैं, ये मेरी सारी चीजें इंटरजेक्शन बुलाएँगे, ठीक। यहीं पे नेक्स्ट बात करते हैं अब, ये भी पता चल गया, और क्या बच रहा है। चलो मैं एक सेंटेंस लिखती हूँ, यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें पता चल जाएँगी। जैसे कि मैंने सेंटेंस लिखा है, you are not a very beautiful girl, ठीक है। You are not a very beautiful girl. अब मुझे इसमें बहुत सारी चीजें पता चल गई, जैसे कि यू क्या हो गया, यू हो गया मेरा प्रोनाउन, ठीक है। यहीं पे आर नॉट, ये क्या हो गया, ये हो गया मेरा एडवर्ब, एंड ए तो मुझे पता है ये आर्टिकल हो गया, इनडेफिनेट आर्टिकल। वेरी क्या हो गया, वेरी मेरा एडवर्ब हो गया, ठीक है। यहीं पे ब्यूटीफुल क्या हो गया, ब्यूटीफुल हो गया मेरा एडजेक्टिव, एंड साथ ही साथ गर्ल क्या हो गया, गर्ल हो गया मेरा नाउन, ठीक है। तो एक सेंटेंस में मैंने आपको ये सारी चीजें भी बता दी। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं। अरे क्या हो गया, अब आता है रूल नंबर थर्टी नाइन। जैसे यहाँ पे एक्स वाई जेड है, ठीक है, अगर यहाँ पे प्रीपोजिशन है तो यहाँ पे मेरा आर्टिकल होगा नेक्स्ट, एंड इसी के साथ साथ यहाँ पे हो जाएगा नाउन, ठीक है। यहीं पे एक और चीज़ याद रखना, नाउन से पहले एडजेक्टिव आता है, यहाँ पे लिख देती हूँ, नाउन से पहले एडजेक्टिव आएगा, ठीक है, या फिर डिटरमाइनर आएगा, ये चीज़ याद रखना। साथ ही साथ एक और चीज़ याद रखेंगे कि एडवर्ब मैंने पढ़ाया, एडवर्ब ऊपर देखते हैं, एडवर्ब मैंने क्या पढ़ाया है, हम्म, यहाँ पे एडवर्ब मैंने पढ़ाया वेरी हार्डली, ठीक है। वेरी हार्डली के साथ साथ अगर मुझे क्वेश्चन में और चीज़ें दिख गई, जैसे कि लिख लेते हैं यहाँ पे टू नाइट हो गया, यस्टरडे या फिर टुमारो, ये सारी चीज़ें भी मेरी क्या हो जाती है, एडवर्ब हो जाती है, ठीक है। वैसे तो मैं यही सजेस्ट करूँगी कभी भी बस वर्ड पे ध्यान मत देना कि ये आर्टिकल है ये नाउन है, सेंटेंस पढ़ने के बाद ही पता चल जाता है कि ये हमसे क्या पूछ रहा है, ठीक है। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट भी पढ़ लेते हैं, ये भी पूछ लिया जाता है कुछ, अ, एग्जाम में, तो यहाँ पे लिख लेते हैं डायरेक्ट और इसी के साथ साथ हो जाता है इनडायरेक्ट, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे अगर लिखा है इज, एम, आर और इनडायरेक्ट में इसका हो जाता है वॉज एंड वर, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट लिखा है वॉज वर, तो हो जाएगा इसका हैड बीन, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है डू डज, तो हो जाता है, तो, तो हम इसे हटा ही देते हैं, रिमूव कर देते हैं, ठीक है। यहीं पे अगर मैं बोलूँ डू एंड डज नॉट लिखा है, डू एंड डज नॉट, तो यहाँ पे मेरा सेंटेंस हो जाएगा इनडायरेक्ट में डिड नॉट, डिड नॉट, ठीक है। यही अगर मैं बोलूँ डिड नॉट लिखा है यहाँ पे डायरेक्ट में, तो इनडायरेक्ट में हो जाएगा हैड नॉट, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट बात कर लेते हैं शेल और इसके साथ साथ विल की। शेल विल दिख गया तो इसके साथ हो जाता है शुड एंड वुड, ठीक है। कैन के साथ पता ही है, कैन के साथ हम कर लेते हैं कुड को, ठीक है। नेक्स्ट करें, मे के साथ हम कर लेते हैं माइट को। एंड लास्ट अगर मैं हैव की बात करूँ या हैड की बात करूँ तो हैड एंड हैव के साथ हम कर लेते हैं हैड को, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे हैज है, हैज, हैज या हैव। तो अगर ये चार्ट पता है, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट कन्वर्ट करना बहुत ही इजी होता है। इज एम आर के साथ वॉज वर होगा, वॉज वर के साथ हैड बीन होगा। बार बार रिवाइज करते हुए ये चीज़ भी पता चल जाती है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं वर्ड्स में, ठीक है। जैसे कि, अ, सेंटेंस दिया होता है और हमें पूछ लिया जाता है set off, set up, set aside, तो ये सारे वर्ड में हमेशा कंफ्यूजन रहता है कि ये क्या हो सकते हैं। जैसे कि मैं क्या पूछ रही हूँ, यहाँ पे लिख लेते हैं कॉल्ड अपॉन, ठीक है, यही लिखा है कॉल इन, ठीक है, कॉल ऑन, या फिर बोलूँ कॉल एट, या फिर बोलूँ call out, call for, call off. तो इन सारों का मतलब, ठीक है, इन सारों का मतलब अलग है। इन, ऑन, एट, आउट साथ में लगने के बाद सबका मतलब अलग हो जाता है। जैसे कि कॉल्ड अपॉन का मतलब तो पता ही है, ऑर्डर देना, ठीक है, ऑर्डर, ठीक है, रिक्वायरमेंट के लिए। कॉल इन का मतलब क्या होगा, फॉर हेल्प, ठीक है। कॉल ऑन का मतलब क्या होगा, विजिट करना कोई चीज personally, visit personally. Called at का मतलब क्या हो गया, होटल हो गए या शॉप हो गए, इन सब में हम कहते हैं कॉल्ड एट, ठीक है। कॉल आउट का मतलब तो पता ही है, लाउडली। यहीं पे नेक्स्ट करते हैं फॉर। कॉल फॉर का मतलब क्या हो गया, रिक्वायरमेंट, कोई चीज रिक्वायरमेंट में हो तो उसको मैं कॉल फॉर के, अ, सेंटेंस में डालूँगी, ठीक है। कॉल ऑफ का मतलब क्या हो गया कि पोस्टपोन कर दिया वो चीज, पोस्टपोन, ठीक है। तो ये चीज याद रखना। यहीं पे अगर नेक्स्ट पढ़ूं और बात कर लेते हैं जैसे कि put up, put off, put down, put out, ये सारे वर्ड का क्या मतलब होता है, तो यहाँ लिख लेते हैं put up, put off, put down, put out, या फिर लिखा हो पुट अप विद, ठीक है। तो इन सब का भी देख लेते हैं। पुट अप कब यूज करेंगे, जब कोई चीज स्टे या फिर फिक्स की बात हो रही हो, स्टे या फिर फिक्स। पुट ऑफ को यूज कब करूँगी, जब हम पोस्टपोन कर देंगे, ठीक है। अगर वहाँ पे पुट ऑफ लिखा है तो याद रखना यही करेंगे। पुट डाउन का मतलब क्या हुआ, कुछ चीज लिखना, राइट करना, ठीक है। पुट आउट का मतलब क्या होगा, डिसअपॉइंट।
और पुट अप का मतलब क्या हो गया? टॉलरेट करना उस चीज़ को, ठीक है। तो सेंटेंस पढ़ के पता चल जाएगा कि इसमें पुट अप आएगा, आउट आएगा या फिर डाउन आएगा, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं सेट ऑफ, सेटअप के बारे में भी देख लेते हैं एक बार। Set off, set up, set aside, set upon या फिर लिखा हो सेट इन, ठीक है। तो ये सारी चीजें कभी यूज होंगी, तो याद रखना सेट ऑफ का मतलब होता है कोई चीज शुरुआत हो, ठीक है, यानी स्टार्ट लिख लेते हैं, स्टार्टिंग। तो स्टार्टिंग कोई चीज हो तो वहां पे सेट ऑफ ही आएगा। सेट अप हो जाता है कोई चीज इस्टेब्लिश किया हो किसी ने, ठीक है, इस्टेब्लिश की बात की हो तो वहां पे सेट अप हो जाएगा। सेट असाइड का मतलब हो जाता है कोई चीज रिजेक्शन की बात हो रही है तो वहां पे सेट असाइड होगा। सेट अपॉन की बात हो रही है यानी वहां पे अटैक करके कोई बात हो रही होगी। और सेट इन की बात है यानी कोई चीज, ये भी हमारा स्टार्ट ही होगा, ठीक है, स्टार्ट। यहीं पे नेक्स्ट पढ़ते हैं अब। ले ऑफ तो सबको पता ही है, ले ऑफ यहाँ पे लिख लेती हूँ कुछ न्यू टर्म। ले ऑफ का मतलब क्या हो गया? रिमूव कर दिया, रिमूव। मेड अप का मतलब पता ही है, मेड अप यानी कि मेड अप यानी कि कोई एक्सक्यूज, एक्सक्यूजेस जो देते हैं, ठीक है। एंड यहीं पे अगर मैं बात करूं, उम, गेट ऑन विद, अगर लिखा है गेट ऑन विद तो ये मेरी चीज़ क्या हो गई? फ्रेंडली, अ, फॉर्म में, ठीक है, फ्रेंडली फॉर्म में। अभी ये चीज़ सिर्फ लर्न करना, क्वेश्चन जब कराऊंगी बहुत ही अच्छे से समझ आएगा क्या चीज़ क्या बोल रही थी मैं। तो हम कोई, अ, वर्ड्स देख लेते हैं जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं, सेम टाइप ऑफ लगते हैं लेकिन उनके मीनिंग डिफरेंट होते हैं एंड स्पेलिंग भी डिफरेंट होती है, ठीक है। इन वर्ड्स के बारे में भी पढ़ लेते हैं। जैसे कि सबसे पहला वर्ड है विरेसियस, ठीक है, और दूसरा लिखा है वोरेसियस, ठीक है। तो इन दोनों चीज में क्या डिफरेंस है? पढ़ने में लग रहा है वेरेसियस एंड वोरेसियस, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये भी देख लेते हैं। तो याद रखना है वेरेसियस का मतलब हो गया अगर कोई भी चीज़ जेन्युइन है, ठीक है, या फिर ऑनेस्ट है, तो वो चीज़ में मैं वेरेसियस यूज़ करूँगी, ठीक है। यही अगर वो रेसियस की बात हो गई, यानी कोई चीज़ जो ग्रीडी है, ठीक है, वो चीज़ मेरी हो जाती है वोरेसियस, ठीक, ये चीज़ याद रखना है। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं एमिग्रेंट, एमिग्रेट एंड साथ ही साथ इमिग्रेट, इन दोनों में क्या डिफरेंस है? तो इन दोनों में डिफरेंस होता है कि, अ, एमिग्रेंट जो होता है, यहाँ मान लो ए से बी है, तो यहाँ पे मैं ए से निकल के बी में गई, तो ये मेरा हो गया एमिग्रेंट। लेकिन इमिग्रेंट क्या हुआ कि मैं वहाँ से, अ, उठ के वापस आ रही हूँ, ठीक है, वापस आ रही हूँ तो नहीं, मतलब ये जैसे कि मैंने बोला एमिग्रेंट में कि ए से मैं बी तक गई, ठीक है, यहाँ से मैं जा रही हूँ, ठीक है, जा रही हूँ, ठीक है, तो ये चीज़ क्या हो गया, एमिग्रेंट हो गया। और इमिग्रेंट हो गया आ रही हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मैं आ रही हूँ, तो ये चीज़ हो गई इमिग्रेंट, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट पढ़ लेते हैं मॉरल, इमोरल एंड साथ ही साथ इमोरल में क्या डिफरेंस है। तो याद रखना ये तीनों वर्ड देखने में सही लग रहे हैं, लेकिन मीनिंग सबका डिफरेंट है। मॉरल जो हम कहते हैं वो होता है ऑनेस्ट, ठीक है, इमोरल यानी डिसऑनेस्ट, ठीक है। यहीं पे अमोरल की बात क्या होगी, यानी नहीं पता सही है या नहीं, ठीक है। अमोरल क्या हो गया, जिसको पता ही नहीं है कि सही है, राइट है, राइट है या फिर रॉन्ग है, don't know, पता ही नहीं है, ठीक है। तो ये चीज भी याद रखना। नेक्स्ट अगर यहीं पे बात करें ऑपोजिट एंड एपोजिट, ऑपोजिट तो पता ही है डिफरेंट होता है, एपोजिट इनमें क्या डिफरेंस है। ऑपोजिट जो होता है ये होता है डिफरेंट, ठीक है। यहीं पे अगर एपोजिट की बात करें तो ये होता है स्वीटेबल, ये चीज याद रखना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कॉम्प्लीमेंट, यहाँ पे लिख देती हूँ कॉम्प्लीमेंट एंड साथ में लिखा हो कॉम्प्लीमेंट, तो दोनों पढ़ने में तो सेम लग रहे हैं, बस आई और ई का डिफरेंट है और दोनों में भी डिफरेंस हो गया। कॉम्प्लीमेंट का मतलब हुआ कोई चीज जो कि मैं तारीफ कर रही हूँ, ये तो सबको पता है तारीफ, लेकिन कॉम्प्लीमेंट का मतलब हो गया कि जैसे कॉम्प्लीमेंट्री ब्रेकफास्ट होता है ना, जैसे कि ब्रेकफास्ट देते हैं ना, ब्रेकफास्ट हो गया, कॉम्प्लीमेंट्री ब्रेकफास्ट यानी इसके साथ, ठीक है, पूरा करना।
इसके साथ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ क्या होती है, कॉम्प्लीमेंट होती है। जैसे ब्रेकफास्ट देते हैं ना, कॉम्प्लीमेंट्री ब्रेकफास्ट होता है होटल्स में, या फिर आपने कहीं गए होगे तो आपने पढ़ा होगा, देखा भी होगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। अब मैं तो यही सजेस्ट करती हूँ, जब मुझे आ, लगता है कि नहीं, अगर मैं डायरेक्ट इंग्लिश वर्ड को इंग्लिश में ही लिखूँ, मुझे कुछ समझना है, तो मैं वहाँ पे हिंदी लिख देती हूँ, ठीक है, जिससे मुझे याद रहता है, क्योंकि क्वेश्चन में तो मुझे वहाँ पे आ, अपने दिमाग से ही सॉल्व करना है ना, तो इसलिए मैं भी ये सजेस्ट करूँगी जिस लैंग्वेज में आपको ईजी लगता है ना, आप उसी लैंग्वेज में लिखो उस चीज़ को, ठीक है, याद करने के लिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहीं पे वोकेशन एंड वोकेशन में भी डिफरेंस होता है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है वोके वेकेशन और दूसरा लिखा है वोकेशन, ठीक है। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? जो हमारा वोकेशन होता है ये मेरा कोई जॉब से रिलेटेड, यानी किस चीज़ में मेरा प्रोफेशन है इसलिए, एंड वोकेशन तो पता ही है मेरा हॉलीडे हो गया, तो ये चीज़ भी याद रखना। नेक्स्ट चलते हैं इवोक एंड इनवोक, तो इसमें भी डिफरेंस है। इवोक का मतलब होता है इलाइसिट अ रिस्पॉन्स, ठीक है। यहीं पे इनवोइक की बात हो गई तो इनवोइक का मतलब होता है कॉल अपॉन एन अपील, ठीक है। तो ये चीज भी याद रखना। यहीं पे नेक्स्ट कर लेते हैं डिस्क्रीट, डिस्क्रीट एंड डिस्क्रीट। तो पढ़ने में दोनों चीज सेम है लेकिन मीनिंग डिफरेंट है। इस वाले डिस्क्रीट का मतलब हो गया कोई चीज केयरफुल की बात हो रही हो, ठीक है, केयरफुल की बात हो। एंड डिस्क्रीट का मतलब हो गया सेपरेट करना, सेपरेट। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं इलाइट, इलाइट नहीं इलाइसिट, इलाइसिट एंड दूसरा है मेरा I L L I C I T, illicit. इस वाले इलाइसिट का मतलब हो गया टू गेट, ठीक है, होप हो गया, होप मान लो। एंड इस वाले इलाइसिट का मतलब होगा कोई चीज जो इलीगल है, इलीगल, ठीक है, तो ये भी याद रखना। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं रिवॉर्ड एंड अवार्ड में भी डिफरेंस है, रिवॉर्ड एंड अवार्ड, ठीक है। जैसे कि अवार्ड जो होता है ये मैं कोई प्राइस के बेसिस पे देती हूँ, लेकिन जो मेरा रिवॉर्ड है तो ये क्या हुआ, कंपेंस कंपनसेशन फॉर एफर्ट, ठीक है, उन्होंने इतना काम किया, मेहनत किया, इस तौर पे मैं दे रही हूँ, यानी कंपेंसेशन फॉर एफर्ट, ठीक है। तो रिवॉर्ड एंड अवार्ड में भी डिफरेंस है। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
यहाँ पे लिख लेते हैं एमिनेंट एंड यहीं पे साथ साथ इसका है इमिनेंट। तो इन दोनों वर्ड में क्या डिफरेंस है? तो मेरा जो एमिनेंट होता है इसका मतलब हुआ कोई चीज अगर फेमस के तौर पे दिखा रहे हैं, ठीक है। एंड इमिनेंट का मतलब हुआ हैपन वेरी सून, ठीक है। समझ आ गई बात, हैपन वेरी सून। चलो यहीं पे नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं, adore and adorn. Adore and adore, इसका क्या मतलब? एडोर का मतलब है कोई चीज वाओ इन द सेंस, ठीक है, वाओ, एडमायर। तो यहाँ पे क्या हुआ, एडोर, ठीक है। एंड एडॉर्न का मतलब क्या हुआ, कोई चीज जो कि डेकोरेटेड है, ठीक है, डेकोरेट करनी है, डेकोरेट करनी है, तो ये चीज भी याद रखना। यहीं पे नेक्स्ट पढ़ लेते हैं एनुअल एंड एनुअल। तो यहाँ पे दोनों वर्ड बोलने में सेम आ रहे हैं, एनुअल एंड एक है एनुअल, ठीक है। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? एनुअल तो पता है period for period of one year, ठीक है। एंड एनुअल जो है इसमें क्या हो गया, डिक्लेयर्ड इनवैलिड, ठीक है, ये भी याद रखना। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं appraise and apprise. Appraise double P and यहीं पे अप राइज। तो रेज का मतलब हुआ यानी कि वो चीज जज इन द सेंस है, ठीक है। एंड अपराइज का मतलब हुआ इन्फॉर्म करना, ठीक है, ये वर्ड भी याद रखना। तो यहाँ पे ये वर्ड्स भी अच्छे से याद रखना। अप्रेज कब होगा, अप्रेज कब होगा, ये सारे वर्ड हमें देखने को मिले हैं क्वेश्चंस में, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट और एक दो वर्ड्स देख लेते हैं, जैसे कि एक होता है हमारा एलिविएट, ठीक है, और दूसरा हो गया हमारा एलिवेट। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? एलिवेट जो होता है ये मेरा रिड्यूस के सेंस पे है एंड दूसरा वाला जो वर्ड है ये मेरा इंक्रीज के सेंस पे है, ठीक है। तो ये हो जाता है मेजर डिफरेंस। यहीं पे अफेक्टेशन की बात करें, अफेक्टेशन एंड साथ ही साथ अगर अफेक्शन की बात करूं तो दोनों में भी डिफरेंस है। अफेक्टेशन जो हो गए जो कि शो ऑफ होते हैं, ठीक है, एंड यहाँ पे इसका मतलब हो जाता है लाइकिंग, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बात करते हैं इगोइस्ट एंड इसी के साथ साथ ले लेते हैं इगोटिस्ट। इसमें भी डिफरेंस है। इगोइस्ट जो होता है ये होता है मेरा सेल्फिश एंड दूसरा इगोटिस्ट जो होता है ये होता है शो ऑफ, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं एडवर्सिटी एंड इसी के साथ साथ हो गया एडवर्टाइजमेंट।
एडवर्सिटी जो होता है ये होता है डिफिकल्ट एंड यहाँ पे दूसरे वर्ड का मतलब हो जाता है एनिमी, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं फ्लेयर, जिसका मतलब होता है फ्लेयर, जिसका मतलब होता है बर्न, एंड दूसरा हो गया फ्लेयर, इसका मतलब होता है ब्यूटीफुल हो गया, ब्यूटी, टैलेंट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं देफी एंड देफाई में डिफरेंस है। इस वाले का मतलब होता है वर्शिप एंड इस वाले का मतलब होता है मना करना, रिफ्यूज, ठीक है। नेव एंड साथ ही साथ नेव में भी डिफरेंस है। इस वाले नेव का मतलब है डिसऑनेस्ट एंड इस वाले नेव का मतलब है नया नया, इनोसेंट, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं वेनरेबल एंड इसी के साथ साथ वल्नरेबल, इन दोनों में क्या डिफरेंस। इस वाले का मतलब होता है रिस्पेक्टफुल और इस वाले का मतलब होता है वीक, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लग्जरियस, ठीक है। एंड लास्ट में अगर मैं बोलूँ लग्जरियंट, ठीक है, इन दोनों में भी डिफरेंस है। इसका मतलब तो पता ही है सबको, इसका मतलब क्या हो गया, लेविश, एंड नेक्स्ट वाले का मतलब हो गया कोई चीज बड़ी यानी लार्ज, ठीक है। तो अगर ये सारे वर्ड्स भी क्वेश्चन में दिख जाए तो आसानी से बता देना क्या है मतलब। यहीं पे इंग्लिश की सीरीज मैं ख़त्म करती हूँ, ठीक है। हमने बहुत सारी चीज़ें देखी, रूल्स देखे, साथ ही साथ हमने प्रीपोजिशन भी कर लिया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी कर लिया और इसी के साथ साथ जो वर्ड्स होते हैं ये भी मैंने करा दिए, ठीक। और नेक्स्ट क्लास में हम previous year question paper solve करेंगे इंग्लिश का, ठीक है। Thank you so much guys.